पाँच साल पहले ऐसा लग रहा था कि Huawei जैसे company यहाँ पे टोटली खत्म हो जाएगी, लेकिन अब देख के ऐसा लग रहा है कि पिछले पाँच साल में इससे बड़ा comeback तो शायद किसी ने भी नहीं किया होगा। वेल, बात करें Huawei की तो उसके आज के जमाने के जो फोन सब जब मैं देखता हूँ तो बहुत ज्यादा अच्छे लगते हैं। जैसे कि Pura 80 सीरीज देखें, यहाँ पे आपको डुअल पेरिस्कोप जूम देखने को मिलता है। Huawei ने पिछले साल ट्राई फोल्डिंग फोन निकाल दिया था और Huawei के फोन आज के समय में Chinese market में इतना अच्छा परफॉर्म करेगी Huawei दोबारा से नंबर वन की तरफ बढ़ रहा है। यहाँ तक कि Apple जैसी company से ज्यादा फोन यहाँ पे Huawei बेच रहा है। यहाँ तक कि लोग है ना जहां Apple के आईफोन के लिए लाइन लगाते थे, अब Huawei के फोन के लिए लाइन लगाने लगे हैं। और मेट सीरीज, पी सीरीज बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। लेकिन अगर मैं आप लोग को बोलूं ये सिर्फ टिप है आइसबर्ग के, क्योंकि Huawei company की ऐसी company बनती जा रही है जो सिर्फ Apple को ही टक्कर नहीं देगी, पूरी की पूरी Google, Samsung, हर एक consumer electronic brand, software company, AI company, यहां तक कि ऑटोमोटिव company को भी टक्कर दे रही है। वेल, यही कहानी होती है Huawei की, क्योंकि Huawei पे 2019 में U.S का बैन था, जिसके अंदर सिंपल सी बात यह थी कि वो Google की सर्विसेज को यूज नहीं कर सकते। इस वजह से उन्होंने अपनी खुद की ऐप गैलरी यहां पर बनाई थी, जिसका यूज करके लोग अपनी एप्स को डाउनलोड कर सके। और फिर android से मूव करते करते उन्होंने अपना harmony OS भी बनाया। लेकिन शुरुआती दिनों में harmony OS Android के ओपन सोर्स प्रोजेक्ट के ऊपर बेस्ड था, यानी कि वो इंटरनली android था, लेकिन ऊपर से उन्होंने इसकी लेयर चेंज करी थी। लेकिन पिछले कुछ सालों के अंदर harmony OS का जो कोड है वो इंक्रीज होता जा रहा है और android का जो ओपन सोर्स नेचर है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। और अगर इसी डायरेक्शन में बढ़ते रहे तो ऐसा रहेगा कि जहां android है वो बिल्कुल ही खत्म होता चल जाएगा और harmony OS है वो उसकी पूरी यहाँ पर जगह लेता चले जाएगा। सबसे बड़ी बात यह कि harmony OS ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आपके मोबाइल फोन तक ही लिमिटेड है, ये मोबाइल फोन से निकल के लैपटॉप, टीवीज, यहाँ तक कि इलेक्ट्रिक कार्स के अंदर अपनी अलग ही जगह यहाँ पर बना चुका है और टैबलेट्स वगैरह में हर जगह आ रहा है। और सिर्फ बात सॉफ्टवेयर तक नहीं है, हार्डवेयर तक है। हार्डवेयर में SMIC के साथ मिलकर 7nm chips को 2023 में ही वो लोग निकाल दिए थे। ये कमाल की बात हो जाती है कि एक ऐसी company इतनी जल्दी जल्दी अपना इनोवेशन दिखा रही है और इस लेवल पे काम कर रही है कि उसके पास global supply chain, global technology का एक्सेस नहीं है, लेकिन फिर भी चाइना के अंदर रहते हुए खुद वो सारी चीजें बना रहे हैं। हालांकि Huawei की जो हाई सिलिकॉन Kirin chips होती है वो अभी भी उतनी ज्यादा एडवांस नहीं है कि लेटेस्ट स्नैपड्रैगन या मीडियाटेक से कंपीट कर ले, लेकिन जिस तेजी से वो बढ़ रहे हैं, अपनी खुद की technology बना रहे हैं और बिना कोई एक्सटर्नल सपोर्ट होते हुए भी अगर इतना ज्यादा अचीव कर लिया तो वो बहुत इंप्रेसिव है। और आने वाले पांच साल तक अगर ऐसे ही लगे रहे तो शायद ये बड़ी बड़ी टेक कंपनीज को यहाँ पर बीट कर सकते हैं। ये बहुत बड़ी चीज है। लेकिन सवाल ये आता है कि आखिर Huawei का इतना जल्दी comeback कैसे हुआ? देखो, one of the core reason रहता है कि शुरुआती दिनों में ही उन्होंने ऑनर company को अलग कर लिया था और पंद्रह बिलियन डॉलर लिए थे और सारा का सारा पैसा उन्होंने R&D के ऊपर इन्वेस्ट किया। उन्होंने डीप technology बनाना शुरू कर दी उस लेवल पे कि उनको कोई रिप्लेस ही ना कर पाए। उनको पता है कि 90% चीजें चाइना में बनती तो उसका हम बेनिफिट लेंगे, लेकिन जो 10% चीजें नहीं बनती वो हम इन हाउस कैसे बनाने लगे, इन हाउस चिप्स कैसे डिजाइन करने लगे, बैटरी में क्या नेक्स्ट लेवल चीज लेकर आने लगे या सॉफ्टवेयर में क्या नया करने लगे, सब कुछ उन्होंने यहाँ पे करने लगे। और इवन ऑनर को देखा जाए तो ऊपर ऊपर से लगता है कि Huawei से अलग हो चुके, लेकिन ऑनर company अपने आप में अलग इनोवेशन कर रही है, यानी कि स्लिमेस्ट फोल्डेबल निकाल चुके हैं, यहाँ तक कि वो लोग दुनिया का पहला सिलिकॉन कार्बन बैटरी वाला फोन भी निकाल चुके हैं और कैमरास में भी वो काम कर रहे हैं, जिस वजह से ऑनर एक ऐसा ब्रांड बन के बैठा हुआ है कि यहाँ पे चाइना में तो है लेकिन चाइना के बाहर ग्लोबल लेवल पर भी यहाँ पे ऑपरेट कर रहा है। जबकि Huawei एक ऐसी company है कि चाइनीज होते हुए भी वो यहाँ पे सिर्फ चाइना में ही है और चाइना के बाहर एक्सपेंड करने की कोशिश करती है, लेकिन इतना बड़ा यहाँ पे कोई लीप नहीं ले पाए। इवन Huawei के साथ बात यह कि Huawei के ऊपर बहुत ज्यादा सपोर्ट है चाइनीज गवर्नमेंट का, जिस कारण से Huawei को ना सर्वाइवल भी मिल पाया और चाइनीज गवर्नमेंट और उनके अलग अलग स्कीम का सपोर्ट लेते हुए Huawei अभी भी सर्वाइव कर पाए। क्योंकि Huawei अगर एक प्राइवेट company होती टोटली, जिसके ऊपर चाइनीज गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं होता, तो यहाँ पे Huawei टोटली खत्म हो चुकी होती। लेकिन आज Huawei इस लेवल पर बैठी कि वो अपने आप को पूरी तरीके से बदल रही है। इवन Huawei एक ऐसी company बन के बैठी हुई है कि अपने प्रोडक्ट और इकोसिस्टम से यहाँ पे Apple जैसी company को यहाँ पे टक्कर दे रही है। जैसे कि Huawei का अगर वो इकोसिस्टम बात करें, जहां पहले वो दूसरी कंपनीज के ऊपर रिलाई करते थे, आज वो HarmonyOS पावर्ड खुद की SMIC से चिप बनवा के अपने खुद के लैपटॉप बना रहे हैं, खुद का प्रॉपर इकोसिस्टम क्रिएट कर रहे हैं। अपनी स्मार्ट वॉचेस से लेकर टैबलेट, यहाँ तक कि टीवीज तक के अंदर उन्होंने सेम ऑपरेटिंग सिस्टम रखा हुआ है और वही चीज वो कार में लेकर जा रहे हैं। यहाँ तक कि जो सबसे क्लोजेस्ट इकोसिस्टम जो Apple के इकोसिस्टम की बराबरी यहाँ पे कर रहा है ना आज के समय में Huawei, और Huawei इस लेवल पर है कि शायद वो उस इकोसिस्टम को यहाँ पर बीट भी कर सकता है। लेकिन यहाँ पर एक और सवाल आता है, क्या Huawei जैसी company क्या कभी इंडिया ग्लोबल लेवल पे एक्सपेंड कर पाएगी? क्योंकि चाइनीज मार्केट के अंदर तो बहुत कमाल दिखा दिया, यानी कि चाइनीज मार्केट के अंदर Huawei ऑलरेडी Apple को पीछे छोड़ रही है। Huawei जब अपने ट्राई फोल्डिंग निकालती है तो लोग उसके लिए यहाँ पे लाइन लगा देते हैं। Huawei के फोन जो Pura series, मेट सीरीज होती है वो यहाँ पे बहुत ज्यादा बिकती है, उसका HarmonyOS चाइना में लोग पसंद करते हैं। लेकिन उसके one of the core reason है कि चाइना के अंदर जो इकोसिस्टम है, जो इंटरनेट, वो बहुत ही ज्यादा क्लोज है। चाइना के अंदर कोई इंडिपेंडेंस नहीं है, वहां पे फ्रीडम ऑफ स्पीच इतनी नहीं है जितनी आपको और जगह देखने को मिलती है। क्योंकि चाइना के अंदर जो अच्छी बातें होती है वही हमारे सामने आती है, अगर कोई बुरी या खराब चीज होती है ना वो वहीं के वहीं न्यूज को दबा देते हैं। और चाइना के लोगों को भी लगता है कि चाइना का इंटरनेट इंटरनेट और बाकी दुनिया से वो बिल्कुल ही कट ऑफ है, उन्हें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं कि बाकी दुनिया में यहाँ पर क्या चल रहा है। जिस वजह से चाइना के अंदर Google जैसी company की एंट्री यहाँ पर बैन है, यहाँ पे Google सर्विसेज नहीं होती है, यहाँ पे ऑल्टरनेटिव्स के ऊपर जाना पसंद करते हैं, जैसे Google का ऑल्टरनेटिव यहाँ पे बाइडू आपको देखने को मिलता है। ऐसे अलग अलग एप्स और अलग अलग इकोसिस्टम है, जिस वजह से यहाँ पे चाइनीज मार्केट के अंदर Huawei सर्वाइव कर पाई है। लेकिन Huawei क्या चाइना मार्केट के बाहर निकल सकती है? इस बात पे अभी भी डाउट है, क्योंकि आज भी Huawei अपने फोन्स के अंदर ऑफिशियल रूप से Google प्ले स्टोर वगैरह डाल के नहीं बेच सकती, जिस वजह से अगर वो बाहर भी अपने प्रोडक्ट्स अगर लेकर जाएंगे तो यहाँ पे उनके प्रोडक्ट शायद बिके ही नहीं मार्केट में, और इस वजह से Huawei ग्लोबल लेवल पर एक्सपेंड नहीं कर पा रही है। एक उनकी चाइनीज आर्म हम कह सकते हैं ऑनर, वो ग्लोबली एक्सपेंड कर रही है, लेकिन वो भी स्लोली स्लोली। और Huawei की जो क्लोजेस्ट, जो लिटरली जो company यहाँ पर आ रही है ना, बिलीव नहीं करोगे, वो Xiaomi है। भले ही इंडिया में Xiaomi की हालत थोड़ी ऊपर नीचे, लेकिन चाइना के अंदर कार्स बना रहे हैं, वो लोग टीवीज बना रहे हैं, वो लोग लैपटॉप बना रहे हैं, वो हर वो काम कर रहे हैं जिस वजह से वो इंक्रीज कर सकते हैं। और Xiaomi जैसी company नेक्स्ट Huawei जैसा हो सकती है। वेल, ये बात भी है। इसके साथ ही Huawei के साथ दिक्कत ये और चाइनीज company के साथ दिक्कत ये कि ग्लोबल लेवल पे इन्हें बहुत ज्यादा नेगेटिव क्रिटिसिज्म मिलता है। इंडिया के अंदर बात कर तो Huawei की एंट्री तो टोटली खत्म है, लेकिन मैंने ये भी देखा कि Huawei जैसी company से कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक आइटम तक डिपेंड नहीं रहती, यानी कि टैबलेट, मोबाइल फोन, टीवी यही सब नहीं बनाती। उन्होंने डीप technology के ऊपर बहुत इन्वेस्टमेंट करी है, खास तौर पर टेलीकम्युनिकेशन के अंदर, जिस कारण से दुनिया की लीडिंग टेलीकॉम प्रोवाइडर हो जाते हैं। जैसे कि 5G के अंदर उन्होंने बहुत ज्यादा काम किया है, यहाँ तक कि आज के समय में वो 6G technology कैसे मेन स्ट्रीम की जाए उसके ऊपर वो काम कर रहे हैं, ताकि जब 6G का जमाना आए यहाँ पे तो उनके पास technology तैयार हो, ताकि किसी भी कंट्री को अगर 6G चाहिए तो वो Huawei के पास भी आए। हालांकि इंडिया में एक अच्छी बात है कि Huawei और ZTE जैसी जो चाइनीज कंपनीज है इनके ऊपर टोटली बैन है टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर के अंदर। जैसे कि इंडिया के अंदर जो जियो है वो अपनी खुद की बनाई हुई technology को यहाँ पे यूज करता है, एयरटेल पार्टनरशिप करता है एरिक्सन, नोकिया जैसी कंपनीज के साथ जो कि यूरोपियन कंपनीज है। ऐसे ही वोडाफोन आइडिया भी है। और यहाँ पे देखा तो BSNL TCS के ऊपर रिलाई करते कि वो सिर्फ 5G के इक्विपमेंट्स वगैरह बना करते। तो इंडिया में तो हम इस लेवल पे अचीव कर चुके हैं कि हमें बाहर चाइना की इतनी ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती है। और यहाँ पे कई छोटी ऐसी कंट्रीज है जिनको चाइना की जरूरत पड़ती है, क्योंकि वो बिना चाइना की हेल्प के ग्रो नहीं कर सकते। और इसी चीज का फायदा चाइना और उसकी company यहाँ पे बहुत उठाती है। इसके साथ एक और चीज यहाँ पर मैंने ऑब्जर्व करी है, वो ये कि चाइनीज टेलीकम्युनिकेशन कंपनी को सिर्फ इसलिए करा गया था क्योंकि यहाँ पे डेटा इलीगल रूप से सेंड कर रही थी चाइनीज सर्वर पे। तो one of the core reason इनके बैन का तो ये था कि नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा हो सकता है। तो देखा तो फिर भी कुछ अच्छी बातें कुछ खराब बातें भी है। देखो एक अच्छी बात यहाँ पर ये देख के लगती है कि Huawei जैसी company जिसको दबाया गया वो यहाँ पे दोबारा से राइज कर रहा है, क्योंकि अगर उसके ऊपर वैसे बैन लगे रहते तो शायद तीन चार साल पहले, पांच साल पहले खत्म हो चुकी होती company. लेकिन फिर भी सर्वाइव करना तो बड़ी बात है, लेकिन वहां पे दोबारा से निकल के ट्रू इनोवेशन यहाँ पे मार्केट में दिखाना वो एक उन्होंने सही काम किया। इसके साथ ही वो लोग रुके नहीं कि उनके ऊपर ग्लोबल लेवल पे सैंक्शन लगे हुए, उनके पास कई सारी technology का एक्सेस नहीं था। फॉर एग्जाम्पल वो ईयूवी technology की जो फैब्रिकेशन प्रोसेस रहती उसका भी एक्सेस नहीं था, लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी नई चिप्स को यहाँ पे बनाना शुरू कर दिया। इसके साथ ही उन्होंने मोबाइल फोन के साथ साथ सॉफ्टवेयर इकोसिस्टम हर उस जगह काम करना शुरू किया और उन्होंने ये देखा कि बाहर हमें किसी के ऊपर रिलाई ना करना पड़े, खुद ही हम सारी चीजें बना ले। ये काम उनका काफी अच्छा था। लेकिन देखा जाए तो ग्लोबल लेवल पे आज भी Apple और Samsung को वो रिप्लेस नहीं कर सकते। ये Apple, Samsung, Google, Microsoft इनके प्रोडक्ट को टोटली चाइना के अंदर रिप्लेस कर सकते हैं, लेकिन चाइना के बाहर निकल के इनके प्रोडक्ट को रिप्लेस कर पाना आज भी Huawei के लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है, क्योंकि Huawei के ऊपर चाइना का हाथ है और चाइनीज कनेक्शन जब भी इन्वॉल्व होते हैं तो ग्लोबल लेवल पे उन्हें काफी बुरी नजर से देखा जाता है। खास तौर पे आप खुद नोटिस कर सकते हैं कि चाइनीज कंपनीज की एंट्री बहुत मुश्किल हो रखी है यूएसए के अंदर। इवन यूएसए के अंदर ज्यादा चाइनीज फोन मिलते भी नहीं है। वन प्लस जैसे फोन मिलते हैं चाइना के जो कि यूएसए में बिकते हैं, लेकिन जो वन प्लस है उसके ऊपर भी बैन वगैरह की न्यूज यहाँ पर आपको सामने देखने को मिल रही है कि उसके ऊपर यूएसए के अंदर बैन वगैरह लग सकता है। इवन इंडिया में भी बता दो, इंडिया में भी मेजोरिटी चाइनीज कंपनीज डोमिनेट करती हैं, लेकिन फिर भी चाइनीज कंपनीज के लिए आज के समय बिजनेस कर पाना इतना ज्यादा आसान नहीं है। उनके ऊपर अलग अलग नजर पड़ती रहती है, कई बार गवर्नमेंट की अथॉरिटीज यहाँ पर उनके ऊपर रेड मारती हैं, कई बार उनके खिलाफ कई सारी न्यूज आती रहती है और उनको इनकरेज किया जा रहा है कि आप चाइनीज company खुद चाइना की company बन के काम ना करें, आप इंडियन company के साथ पार्टनरशिप करें, जॉइंट वेंचर करें और उसके बाद आगे बढ़े, ताकि कहीं ना कहीं जो कंट्रोल हो किसी इंडियन company के पास हो। ये भी एक यहाँ पर एक तरीका यहाँ पे बीच का रखा गया है। और इवन इंडिया में भी ये कोशिश की जा रही है कि जो मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग होती है वो ज्यादा से ज्यादा इंडियन company से करे किसी चाइनीज फोन company के साथ। जैसे कि पॉपुलर कंपनीज इंडिया में देखें तो भागवती इलेक्ट्रॉनिक्स हो गई, डिक्सन हो गई, ये कुछ ऐसी कंपनीज है जो चाइनीज कंपनीज के लिए भी अपने स्मार्टफोन्स वगैरह को बनाती है। और इवन ये भी कोशिश की जा रही है कि बाहर की जितनी भी कंपनीज हैं जो अपने प्रोडक्ट इंडिया में बेचती है वो भी अपने प्लांट इंडिया में बनाए। जैसे कि आईफोन्स तो इंडिया में बन रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में मैकबुक, आईपैड और बाकी Apple के प्रोडक्ट्स भी इंडिया में बनना शुरू हो जाए। तो यार ये भी काफी इंटरेस्टिंग मूव है जहां पे इंडिया अब राइज कर रहा है धीरे धीरे। लेकिन हाँ, चाइना की तरफ से जो चीज हमें देखने को मिली, अगर ऐसा कोई इंडियन company की तरफ से अगर हमें देखने को मिले, किसी company को जितना सपोर्ट मिले और खुद की इंडिजिनस technology यहाँ पर बिल्ड कर ले, तो यह बहुत ही सही चीज होगी। जो देख के अभी तो लग रहा है थोड़ा सा दूर है, लेकिन आने वाला फ्यूचर यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। और वहीं बात करें अगर मैं Huawei की, तो यार Huawei तो आज के समय में प्रॉपर एआई वगैरह इनके ऊपर भी काम कर रही है, ईवीज के ऊपर काम कर रही है। और अब तो धीरे धीरे जमाना वो आने वाला है कि Huawei जैसी company से Apple, Samsung, Google ये सब इंस्पिरेशन लेंगे और खुद अपने प्रोडक्ट्स को डिजाइन करेंगे। तो हाँ दोस्तों यार ये कुछ चीजें चल रही थी। लेकिन हाँ, अगर हम बात करें कि चाइना को इग्नोर कर दिया जाए या Huawei को इग्नोर कर दिया जाए, तो technology के मामले में उन्होंने वो काम किया कि उनको हम इग्नोर नहीं कर सकते, लेकिन उनसे इंस्पिरेशन लेके अपने आप को बेटर बना सकते हैं और देख सकते हैं कि अगर वो ये काम कर सकते तो हम क्यों नहीं कर सकते, हमारी देश की company क्यों नहीं कर सकती, और हमें भी उस लेवल पे उनसे कंपीट करना चाहिए। बस यही एक मैसेज होगा यहाँ पे। तो दोस्तों यार ये होती है यहाँ पे कहानी Huawei की। Thank you देखने के लिए वीडियो। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.